दोस्तों शनी वार को पाकिस्तान में चीन के कल्चिलर काउंसलर जांग हेगिंग ने अपने ट्विटर पर एक साउथ कोरियन लड़की का डांस वीडियो पोस्ट किया पोस्ट करने के बाद वो हमेशा की तरह निश्चिन्त होकर बैट गए और अपने दूसरे काम करने लगे लेकिन इसी बीच कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में शायद उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा पाकिस्तानी लोग उनकी उस वीडियो के निचे उनको गालियां देने लगे और उस वीडियो को डिलीट करने की मांग करने लगे जहांग हेकिंग ने उन कमेंट्स में आ रही गालियों को पढ़कर बिना कुछ सोचे समझे वो वीडियो डिलीट भी कर दिया वीडियो डिलीट होने के बाद पाकिस्तानियों में खुशी की लहर चा गई और उन्होंने पूरे देश में मिठाया बटमा कर इस कदम का स्वागत किया मज़ा कर रहा हूं दोस्तों मिठाया नहीं बाठी उन्होंने खेर आखिर उस वीडियो में ऐसा क्या था दरसल दोस्तों उस वीडियो में एक साउथ कोरियन टिक टॉकर एक गाने पर डांस कर रही थी उसने एक क्रॉप टॉप और बेली डांस कॉस्ट्यूम पहना हुआ था जिसमें उसकी सुन्दर कमर और टांगे दिखाई दे रही थी इस वीडियो को पोस्ट करते वे चीनी काउंसलर ने लिखा था कि रिमूव यॉर हिजाब एंड लेट मी सी यॉर आइज यानि कि हिजाब उतारो और मुझे अपनी आँखों का दीदार करने दो बस दोस्तों इतना ही लिखाता उन्होंने उनके इतना लिखते ही पाकिस्तानी उन्हें कमेंट्स में समझाने लगे कि हिजाब इसलाम का एक अबिन अंग है और आपने पाकिस्तानी लड़कियों को हिजाब उतारो बोल कर पाकिस्तान का अफमान किया है आईशा खान नाम की एक यूजर ने लिखा कि हिजाब is good and every Muslim woman is proud of it शम्शुद्दीन अमजद नाम के एक यूजर ने लिखा कि हिजाब इसलाम का एक अभिन्न अंग है आपके द्वारा हिजाब के बारे में ऐसा ट्वीट कर दोनों देशों के राजनीतिक रिष्टों में दरार आ सकती है इस ट्वीट को तुरंट डिलीट होना चाहिए इसी तरह तारिक नाम के एक यूजर ने लिखा कि ये चाइनीज अधिकारी पाकिस्तान में पोस्टेट है और ऐसी चीज के खिलाफ बोल रहा है जो चीज इसलाम का हिस्सा है मैं आशा करता हूँ कि पाकिस्तान का विदेश मंत्राले इस पर कोई स्ट्रिक्ट एक्शन लेगा इसी तरह एक यूजर ने लिखा कि मिस्टर जाओ आपके इस ट्वीट से पाकिस्तान और चाइना के रिष्टे खराब हो सकते हैं दोस्तों ये लोग रिष्टे खराब हो सकते हैं तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे कि ये खुद इमरान खान के परसनल सलाकार होंगे खेर इन लोगों के कमेंट्स के बाद जांग हेकिंग ने इस पोस्ट को डिलीट कर दिया और साथी साथ इस डांस वीडियो को भी भारत घुमने आ चुकी है और इंगलिज बोलना भी जानती है ये टिक टॉक के साथ साथ इंस्टाग्राम पर भी काफी एक्टिव रहती है आप इसकी वीडियो देखो और बताओ कि आपको लड़की कैसी लगी पाकिस्तानियों ने जो कहा सोखा तो इसे लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा थैंक यू और बताओ लेखो